Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बड़ा ऐलान किया है, अब इन छात्रों को बारह हज़ार रुपये सालाना मिलेंगे। इसके लिए आवेदन आप 30 नवंबर तक कर सकते हैं और कहां पर इसका आवेदन होगा और किन छात्रों को बारह हज़ार रुपये मिलेंगे, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप भी एक छात्र हैं और आप बारह हज़ार रुपये सालाना लेना चाहते हैं तो यह आपको कैसे मिलेगा और किन छात्रों को मिलेगा, सब कुछ जानने को आपको इसी वीडियो में मिलेगा। वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि किन छात्रों को बारह हज़ार रुपये सरकार की तरफ से मिलने वाले हैं। आठवीं कक्षा तक शिक्षा मुफ्त है। अब सरकार ने ऐसी व्यवस्था की है जिसके परिवार की आर्थिक तंगी के कारण आठवीं के बाद छात्रों की पढ़ाई नहीं छूटेगी। केंद्र सरकार ने नौवीं से बारहवीं तक के मेधावी छात्रों को शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए राष्ट्रीय साधन सह योग्यता छात्रवृत्ति योजना के तहत एक लाख आवेदन आमंत्रित किए हैं। चुने गए छात्रों को बारह हज़ार रुपये सालाना की छात्रवृत्ति मिलेगी। देखिए, सरकार की तरफ से आठवीं तक की जो पढ़ाई है वह तो बिल्कुल फ्री है, लेकिन कुछ ऐसे छात्र हैं जो आर्थिक तंगी के कारण आठवीं से आगे की पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। तो उन छात्रों के लिए सरकार ने जो योजना शुरू की है उसमें बारह हज़ार रुपये मिलेंगे सालाना और इसके लिए एक लाख आवेदन भी सरकार की तरफ से आमंत्रित किए गए हैं। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक कक्षा आठ के बाद आर्थिक दिक्कतों के कारण मेधावी छात्र शिक्षा पूरी नहीं कर पाते हैं। ऐसे में नौवीं से बारहवीं तक के आर्थिक रूप से कमज़ोर छात्रों को छात्रवृत्ति देने का फैसला किया गया है। इसके लिए राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल एनएसपी पर ऑनलाइन आवेदन और पंजीकरण विंडो खुल चुका है। इच्छुक अभ्यर्थी तीस नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। देखिए, जो राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल है उस पर आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं, विंडो खुल चुका है और जो इच्छुक अभ्यर्थी हैं वह 30 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लागू इस छात्रवृत्ति योजना के तहत आर्थिक रूप से कमज़ोर मेधावी छात्रों को पढ़ाई बीच में नहीं छोड़ने की समस्या आएगी और इससे निजात दिलाने और उन्हें आगे अपनी शिक्षा जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। इसमें परिवार की जो सालाना इनकम है वह साढ़े तीन लाख रुपए होनी चाहिए। इस योजना के तहत प्रत्येक चयनित छात्र को बारह हज़ार रुपये सालाना मिलते हैं। इस छात्रवृत्ति के लिए वही विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं जिनके माता-पिता की आमदनी प्रति वर्ष साढ़े तीन लाख रुपए से अधिक न हो। यानी कि जो आपका आय प्रमाण पत्र इसमें लगेगा वह आपका साढ़े तीन लाख रुपए से अधिक का नहीं होना चाहिए। इसके अलावा सातवीं कक्षा की परीक्षा में न्यूनतम पचपन फीसदी अंक या समकक्ष ग्रेड होना अनिवार्य है। अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के छात्रों के लिए इस योग्यता में पाँच प्रतिशत तक की छूट मिलेगी। यानी कि जो आपका सातवीं का ग्रेड है, वह पचपन फीसदी आपके उसमें अंक होने चाहिए और समकक्ष ग्रेड होना अनिवार्य है। और जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के छात्र हैं, उन्हें पाँच प्रतिशत तक की इसमें छूट मिलेगी। तो अगर आप एक विद्यार्थी हैं और आपके पचपन प्रतिशत से अंक ऊपर हैं तो आप इस योजना में आवेदन कर सकते हैं और सरकार की तरफ से बारह हज़ार रुपये सालाना की छात्रवृत्ति ले सकते हैं और उत्तर प्रदेश के छात्रों को भी यह बारह हज़ार रुपये सालाना दिए जाएंगे। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर comment जरूर करिएगा।